तो ये हमारा जो है इस चैप्टर का लास्ट पार्ट है। इसमें हम मिसलिनियस क्वेश्चन को देखेंगे या फिर अदर टाइप के क्वेश्चन को देखेंगे। ये हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं, ठीक है। Question number one, if the probability of winning a game is 0.3, what is the probability of losing it, ठीक है। अब देखो इसमें आपने एक फार्मूला पढ़ा हुआ है, probability of getting PE plus probability of not getting PE bar is equal to 1। ये है प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग, क्या है प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग, ठीक है, और ये है प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट गेटिंग, किसका है नॉट गेटिंग। यहाँ पर हमें समझना है कि पीई क्या है, probability of getting, PE upper bar क्या है, प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट गेटिंग, ठीक है। तो अगर हम बात करें विन और लूज के केस में, विन लूज, मान लीजिए कि ये आपका प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग है तो ये आपका प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट गेटिंग होगा, या फिर हम यहाँ पर बोलेंगे प्रोबेबिलिटी ऑफ लूजिंग। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग में आपका पीई हो जाएगा और प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट गेटिंग में पीई अपर बार हो जाएगा। Probability of getting not getting का सम जो है क्या होता है, 1 होता है। तो इस फार्मूले को हम इस क्वेश्चन के साथ डिस्कस करेंगे। ये बहुत ही रेयर केस में पूछा जाता है, अगर पूछा जाएगा तो एक नंबर में एमसीक्यू के फॉर्म में पूछा जाएगा। तो एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए इसका सोल्यूशन देखते हैं। Solution, probability of winning a game, है ना, तो हमें क्या दिया हुआ है, um, the probability of winning a game is equal to 0.3, ठीक है। यहां पर हम प्रोबेबिलिटी को हम दिखा सकते हैं किससे, पीई से, ठीक है, किससे दिखा सकते हैं, पीई से दिखा सकते हैं इसको, विनिंग को। तो यहां पर हमको फाइंड करना है कि लूजिंग का, तो लूजिंग हमारे पास ये हो जाएगा पीई। अब देखो इसका फार्मूला कैसे बनता है, अगर आपको ये चीज चाहिए तो इसको उधर भेजना पड़ेगा, तो इधर तो 1 है और ये उधर जाके माइनस हो जाएगा पीई, ठीक है, 1 माइनस पीई। तो probability of losing is equal to हो जाएगा 1 माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग। क्या हो जाएगा, probability of losing is equal to 1 minus probability of winning. ये सब आपको करना नहीं है, बस आपको सीधे याद रखना है। ये विनिंग का हमको दिया गया है तो विनिंग यहाँ 1 में माइनस कर देंगे तो लूजिंग का मिल जाएगा। तो कैलकुलेट कैसे करेंगे वो देखो। For the probability of losing a game PE plus P naught E is equal to one, P naught is equal to one minus PE. अब हमको पीई दिया हुआ है, प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है 0.3, तो इसको 1 से माइनस कर देंगे। अब देखो वैसे तो इसका आंसर क्या आएगा मैं बता देता हूं। अगर आपको 1 में से 0.3 माइनस करना है तो सबसे पहले आप ऐसे लिखिए 1, फिर यहाँ पर डेसिमल लगा करके लिखिए 0, और फिर यहाँ पे लिखिए 0, फिर यहाँ पर लिखिए 3, और फिर इसको कीजिए माइनस। ये 0 है, ये 1 है, ये जाके इससे कैरी लेगा, इसके पास 10 हो जाएगा, और 10 माइनस 3 करेंगे तो 7 बचेगा, पॉइंट लगा देंगे। इसने कैरी दे दिया है तो 0 माइनस 0 0 हो जाएगा। तो यहाँ पर कितना आंसर आ जाएगा, ये आ जाएगा 0.7। कितना आ जाएगा 0.7। ये क्या है हमारा, ये हमारा है probability of losing a game. तो कॉम्प्लीमेंट का आप इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, थोड़ा सा प्रैक्टिस कीजिएगा इस तरीके के क्वेश्चन का, हो जाएगा। और मैं इस वीडियो के बाद भी बहुत सारे क्वेश्चन करा दूंगा, ठीक है। आपके कोई डाउट होगा तो वो भी आप भेज देना। तो मुझे उम्मीद लग रहा है कि धीरे-धीरे आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दो, दोस्तों को भी शेयर वेयर कर दो, है ना। कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखो। चलो इसको स्क्रीनशॉट ले लो या फिर राइट डाउन कर लो। तो अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ। इसमें हम बॉल से रिलेटेड क्वेश्चन को देखेंगे। अब जैसे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 2 है, a bag contains 5 red balls. Red ball कितने हैं? 5, 8 white balls, 4 green ball and 7 black ball, है ना। 5 रेड, 8 white, 4 green, 7 black, है ना। Ball. If one ball is drawn at random, find the probability that it is. इसमें से ये कह रहे हैं कि अगर हमें मान लो कि एक बॉल निकालना हो तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी। पहला क्या है कि वो ब्लैक बॉल है, यानी कि ब्लैक बॉल आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। दूसरा क्या है, रेड बॉल आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। तीसरा ग्रीन बॉल आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। और फोर्थ है हमारा कि नॉट ग्रीन बॉल, यानी कि जब ग्रीन बॉल नहीं है उसकी आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी। तो एक एक करके देखते हैं इसको। सबसे पहले सॉल्यूशन। अब देखिए ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले हम जो है टोटल एलिमेंट्री इवेंट को फाइंड करेंगे। टोटल एलिमेंट्री इवेंट को फाइंड करने का तरीका होता है कि जितने कुछ दिए गए हैं उनको ऐड कर दो। सो यहाँ पर बोलेंगे देखो, here total number of balls is equal to, देखिए 5 plus 8 plus 4 plus 7, तो 5 8 13 प्लस 4 17 24 हो जाएगा। तो टोटल जो बॉल है उनकी संख्या कितना है 24। तो यहां से क्या हो जाएगा, so Total number of elementary event is equal to 24। अब ये याद रखना, हर क्वेश्चन के लिए हम अलग-अलग नहीं निकालेंगे, एक बार निकाल दिया है, बाकी सभी क्वेश्चंस में हम यही रखेंगे। अब यहाँ से हमारा फर्स्ट क्वेश्चन निकालना है तो उसको हम राइट कर लेंगे। फर्स्ट क्या है हमारे पास, फॉर ब्लैक बॉल, ठीक है। सो ब्लैक बॉल यहाँ पर कितना है, ब्लैक बॉल है हमारे पास 7, है ना। सो यहाँ पर हमारा फेवरेबल आउटकम क्या हो जाएगा, है ना, favourable number of elementary events, elementary events. तो अब फेवरेबल नंबर है आपके पास 7, ब्लैक बॉल आने की प्रोबेबिलिटी यानी कि ब्लैक बॉल कितना है 7, तो ये हमारा हो जाएगा फेवरेबल नंबर ऑफ आउटकम। मैं थोड़ा सा फार्मूला लिख देता हूँ प्रोबेबिलिटी का, लेकिन मैं उसे क्वेश्चन में नहीं लिखूंगा। देखो प्रोबेबिलिटी का फार्मूला होता है प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग, अब यहां पर अगर ब्लैक बॉल है तो आगे ब्लैक बॉल लिख देंगे, PE is equal to, uh, favourable number of elementary event upon, दिख रहा है ना, total number of elementary events. देखो ये क्या लिखा है, favourable number of elementary events, यहां पर ऑफ होगा, total number of elementary events. तो प्रोबेबिलिटी क्या होता है, probability is equal to favourable number of elementary events upon total number of elementary events. तो ये फार्मूला है, मैं बार-बार इसको लिखूंगा नहीं, ठीक है, आप चाहें तो इसको याद रख सकते हैं। तो यहाँ पर हमें प्रोबेबिलिटी किसका निकालना है, ब्लैक बॉल का। Probability of black ball PE is equal to, पहले तो फेवरेबल आउटकम होता है, फेवरेबल आउटकम कितना है 7, तो यहाँ पर हम 7 पुट कर देंगे, अपान टोटल आउटकम होता है वो है 24। अब ये दोनों कट नहीं सकते तो 7 अपान 24 क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा। मीन्स जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, probability of getting a black ball is equal to seven by twenty four, answer कितना है सेवन बाई ट्वेंटी फोर, किसका, ब्लैक बॉल को गेट करने का, ठीक है। तो अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन होगा सेकंड, सेकंड क्वेश्चन में बोला गया है कि probability of drawn a red ball, तो फॉर red ball, देखो रेड बॉल अपने पास है फाइव, तो यहाँ पर जो फेवरेबल आउटकम बनेगा वो कितना बनेगा, फाइव बनेगा। Favourable number of elementary event is equal to five. तो यहाँ पर डायरेक्ट हम प्रोबेबिलिटी निकालेंगे, probability, probability of, uh, getting red ball, getting red ball, यहाँ पर पीई लिख देंगे, पीई इज इक्वल टू, अब रेड बॉल की फेवरेबल आउटकम कितना है फाइव, तो यहाँ पर फाइव हो जाएगा, और टोटल कितना है ट्वेंटी फोर, तो फाइव अपॉइंट ट्वेंटी फोर इसका आंसर हो जाएगा। तो अब आप इतना राइट डाउन कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ेंगे, या पॉज करके वीडियो को स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो आगे बढ़ेंगे हम अपने क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड में बोला है कि ग्रीन बॉल आने की प्रोबेबिलिटी क्या है फॉर ग्रीन बॉल। तो अब यहाँ पर देखो फेवरेबल नंबर ऑफ आउटकम कितना बनेगा, favourable number of elementary event. अच्छा ग्रीन बॉल कितने हैं भैया, ग्रीन बॉल फोर है, तो favourable, uh, number of elementary event कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। यहाँ पर अब फार्मूला लगाएंगे, probability of getting green ball, ये हमारा प्रोबेबिलिटी का सिंबल होता है, पीई इज इक्वल टू, ऊपर होता है फेवरेबल आउटकम, तो फेवरेबल आउटकम है फोर, और नीचे हो जाएगा टोटल आउटकम। तो आगे हमने आपको बताया है कि टोटल आउटकम कितना है ट्वेंटी फोर। अब ये कट सकता है, तो आंसर कितना आ जाएगा, फोर वन जा फोर, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा वन अपान सिक्स। ग्रीन बॉल आने की प्रोबेबिलिटी कितना है, वन अपान सिक्स। अब हम अगला क्वेश्चन नंबर फोर करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर के लिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो को पॉज करके पहले इसे सॉल्व करें, फिर मेरे आंसर से मिलाएं, ठीक है। यहाँ पर है फॉर नॉट ग्रीन बॉल, ठीक है। अब देखो बाबू, ग्रीन बॉल कौन कौन सा है, तो ग्रीन बॉल है बस इतना, और हमें ग्रीन बॉल नहीं चाहिए, तो मतलब ये हटा देंगे। ग्रीन बॉल है फोर, फोर हटा देंगे क्योंकि वो हमें नहीं चाहिए। तो बाकी बच गया कितना, फाइव बच गया, एट बच गया और सेवन बच गया। तो five plus eight plus seven कितना हो जाएगा, थर्टीन, ट्वेंटी हो जाएगा, है ना। तो यहां पर हमारा जो फेवरेबल आउटकम्स है वो कितना होगा, number of ball which are not green, वो बॉल जो ग्रीन नहीं है उनकी संख्या कितना है, 20। तो यहाँ से फेवरेबल आउटकम कितना बन जाएगा, favourable number of elementary events is equal to 20। Probability का फार्मूला क्या होता है, probability of, uh, getting is equal to favourable number of elementary event over total number of elementary event. तो फार्मूला हम लिखेंगे नहीं यहाँ पर, हम यहाँ पे राइट करेंगे probability of, probability of not getting green ball PE is equal to favourable outcome अपने पास 20 है और टोटल आउटकम कितना है 24। तो इसको 4 से डिवाइड कर देंगे, 4 5 जा 24, 6 जा 24। तो ये हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर आ गया probability of getting not green ball is equal to five upon six. तो आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों उम्मीद है आपने सब नोट डाउन कर लिया होगा। अब बढ़ते हैं हम अपने थर्ड क्वेश्चन की तरफ और इसी के साथ इस चैप्टर का ये लास्ट video होगा हमारा। और उम्मीद करते हैं आपने सब कुछ, अ, ठीक-ठाक से सही से सीख लिया होगा। अगर अब भी कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं। ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर में, इस video में। तो चलिए फिर क्वेश्चन क्या कह रहा है, a child has a block in the shape of a cube with one letter written on each face as shown in below. अब देखो यहाँ पर ये आपका क्यूब फेस है जिसमें फर्स्ट फेस पर A, second B, third C, fourth पर डी, फिफ्थ ई और सिक्स्थ पर ए। ठीक है, the cube is thrown once, जो डाइस है जो क्यूब है उसको हम एक बार फेंक रहे हैं। What is the probability of getting first A, यानी कि ए लाने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी फेस पर, या क्यूब जो हम फेंक रहे हैं उस पर ए आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी। दूसरे वाले पर है डी, डी आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी। अब देखो करेंगे कैसे सॉल्यूशन। सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि यहाँ पर हमारे जो total number of elementary events है वो कितना है। Uh, here total number of elementary event. अब देखो एक तो हमारे पास ये है दो तीन चार पाँच छः, तो टोटल हमारे पास एलिमेंट्री इवेंट है सिक्स। कितना है? सिक्स है। अब हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है कि ए आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, है ना, तो हम देखेंगे कि ए कितनी बार यहाँ पर है। तो देखो एक बार तो ए यहाँ पर है और दूसरा बार ए यहाँ पर है, ठीक है। लेटर ए दो बार आया है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे as letter A comes two times on the face of cube, so अब लेटर ए जो है वो दो बार आया है, टू टाइम्स आया है, इसको हम ट्वाइस भी बोल सकते हैं। तो हमारा फेवरेबल एलिमेंट्री इवेंट्स कितना हो जाएगा, favourable number of number of elementary event कितना हो जाएगा, दो। अब फेवरेबल नंबर हमें मिल गया कितना, दो, और टोटल नंबर कितना है, सिक्स। तो हमारा ए आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, probability of getting A PE is equal to, formula होता है probability of getting A is equal to favourable number of elementary events over total number of elementary events. ये हमारा फार्मूला होता है, लेकिन हम फार्मूला नहीं राइट करेंगे। ये है हमारा favourable number of elementary event two, इसको राइट कर देंगे ऊपर, और ये है total number of elementary events, इसको राइट कर देंगे नीचे। टू से ये कैंसिल आउट हो सकता है, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। यानी कि जो ए आने की प्रोबेबिलिटी है वो कितनी है, टू वन बाई थ्री है। यानी कि जो ए आने की प्रोबेबिलिटी है वो कितनी है, वन बाई थ्री है। तो अब हम दूसरा क्वेश्चन करेंगे यहाँ पर। दूसरा क्वेश्चन क्या है कि डी आने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, तो उसको भी देख लेते हैं। सेकंड क्वेश्चन, अच्छा देखो यहाँ पर बाय मिस्टेक सेकंड लिखा हुआ था, इसको फर्स्ट कर लीजिए। यहाँ पर देखो लेटर डी कितनी बार आया है, तो लेटर डी सिर्फ एक बार आया है, तो यहाँ पर लिखेंगे as letter D comes once, ठीक है। तो लेटर डी जो है वो कितनी बार आया है, एक बार आया है। तो यहाँ से फेवरेबल नंबर ऑफ आउटकम कितना बनेगा, so favourable number of elementary events is equal to 1। Favourable number of elementary events कितना बनेगा, 1 बनेगा। तो यहाँ से प्रोबेबिलिटी कितनी आएगी, है ना, किसकी probability, probability of getting letter D. So probability of getting letter D, दिख रहा है ना आपको, PE is equal to, अब देखो अगर हमको डी लाना है तो पीई क्या होता है, प्रोबेबिलिटी का सिंबल होता है, और ऊपर क्या होता है फेवरेबल आउटकम, नीचे टोटल आउटकम। तो फेवरेबल आउटकम देखिए कितना है, फेवरेबल आउटकम हमारे पास 1 है और टोटल आउटकम हमारे पास 6 है, तो यहाँ पर आ जाएगा वन अपान सिक्स, यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर आया प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग ए वो आ गया है वन बाई थ्री, और जो प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग डी है वो आ गया वन बाई सिक्स। तो इसी प्रकार से इसमें और भी क्वेश्चन पूछ सकता था कि जैसे प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग ई बता दीजिए, प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग सी बता दीजिए, प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग, अ, बी बता दीजिए, या फिर probability of getting not E बता दीजिए, कुछ भी पूछ सकता था हमसे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। आप इसको राइट डाउन कर लें या फिर जो है वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लें। तो यहाँ पर हमारा ये चैप्टर फिनिश होता है। उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत कुछ समझ में आया होगा। तो अगर आपको ये चैप्टर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी प्रकार के आपको नए-नए वीडियोज मिलते रहेंगे। अगर आपका कोई डाउट है, कोई सजेशन है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।